हेलो Goenkans, आशा है आपने अब तक स्वर अ और आ से बनने वाले शब्दों को पढ़ा होगा। प्यारे बच्चों, आज जो हम स्वर पढ़ रहे हैं वो है ई। मेरे साथ मिलकर बोलें ई। और ये है ई की मात्रा। बच्चों, ई की मात्रा हम कैसे लिखते हैं? सबसे पहले एक स्टैंडिंग लाइन दे दीजिए, उसके ऊपर एक छत लगा दीजिए और फिर कुछ इस तरह कर दीजिए। ये बन गया ई। बच्चों, ई की ध्वनि बहुत ही हल्के से आती है, ई, और ये हमेशा व्यंजन के दाहिनी ओर लगती है। देखिए, ये है व्यंजन च और ये है व्यंजन च के साथ छोटी ई की मात्रा। आइए छोटी ई की मात्रा से व्यंजन का उच्चारण कैसे होता है जानते हैं। च में छोटी ई मिलकर बना ची, ड़ में छोटी ई मिलकर बना ड़ी, य में आ की मात्रा मिलकर बना चिड़िया, चिड़िया। ग में छोटी ई की मात्रा मिलकर बना गी, ल में आ की मात्रा मिलकर बना ला स, गिलास। ह में छोटी ई की मात्रा मिलकर बनेगा ही, र न, हिरन। क में छोटी की मात्रा मिलकर बनेगा की, त, त में आ की मात्रा मिलकर बनेगा ता ब, किताब। बच्चों, आइए ई से बनने वाले कुछ और शब्दों का अभ्यास करते हैं। स में छोटी ई मिलकर बना सी, र, सिर। की धर, किशमिश, किशमिश। दिन, दिन। टिकट, टिकट। गिरावट। गिन, गिन। क ई स आ न, किसान। झ ई ल झिल, म ई ल मिल, झिल मिल। बिल, विमान, विमान। पिघलना, दिल, छिलका, विटामिन। तो प्यारे बच्चों, ये तो थी ई और ई की मात्रा। आशा है कि ई की मात्रा से बनने वाले शब्दों को आप घर में अच्छे से अभ्यास करेंगे। धन्यवाद।